नमस्कार, मेरा नाम Susanna ekka है और आज के इस वीडियो में मैं एक मसीही गीत गाने के लिए जा रही हूँ, जिसे आप जब सुनेंगे और खुद गाएंगे भी उस गीत को सुन करके, तो आपके जीवन में परमेश्वर काम करेंगे, वो आपसे बात करेंगे और आपको अपनी शांति देंगे। वो कौन सा गीत है आपको नहीं पता, लेकिन इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो स्किप करेंगे तो आपको नहीं समझ आएगा, क्योंकि मैं उस गीत को गाने से पहले आपको वचन से कुछ बातें बताऊंगी। क्योंकि जब आप वचन से समझेंगे, क्योंकि परमेश्वर के जो सारे गीत होते हैं वो वचन से ही होता है। अगर आप वचन से हटकर कुछ आप गीत गा रहे हैं तो वो चीज़ सही नहीं है। सब कुछ वचन से होना चाहिए, चाहे आप प्रचार कर रहे हैं, चाहे आप गीत गा रहे हैं, चाहे किसी से कुछ बात कर रहे हैं। अगर सारी बातें परमेश्वर के वचन से होगी तो आप कभी गलत रास्ते में नहीं जाएंगे और परमेश्वर का आत्मा आपके जीवन में कार्य करेगा। आमीन। तो इसलिए चलिए वचन की ओर जाते हैं। उससे पहले मैं बताना चाहती हूँ, अगर आप मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिएगा, ताकि आने वाले समय में जो भी मैं वीडियोस अपलोड करती हूँ परमेश्वर का वचन, तो उसे आप सुन सकते हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप बाइबल में निकालिए यशायाह 45 अध्याय उसका दूसरा आयत, जिसमें लिखा है, मैं तेरे आगे आगे चलूंगा और ऊंची ऊंची भूमि को चौरस करूंगा, मैं पीतल के किवाड़ों को तोड़ डालूंगा और लोहे के बेड़ों को टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। आमीन, हालेलुया। इसका मतलब है कि परमेश्वर कहना चाह रहे हैं कि आज आपके जीवन में कोई भी बाधा आ रही है, चाहे वो मुसीबत का हो, कोई भी किसी तरह से रुकावट है, जैसे आप परमेश्वर के रास्ते में आगे बढ़ना चाहते हैं कि आपकी आत्मिक उन्नति हो, लेकिन आप जितना बढ़ने की कोशिश करते हैं उतना और कमज़ोर पड़ जाते हैं। या हो सकता है कि कोई ऐसा पाप है जो आपको दबा कर रखा है, आपको बेड़ियों से बांध कर रखा है कि आप चल नहीं पा रहे, उससे आज़ाद नहीं हो पा रहे, या ऐसी कोई बीमारी है, उसका पहाड़ आपके जीवन में है, वो उसकी वजह से आप अपने जीवन के आगे को, भविष्य को आप नहीं देख पा रहे कि आगे आप ठीक होंगे भी या नहीं, आप परमेश्वर के काम को कर भी पाएंगे या नहीं। आपके जीवन में ऐसा लग रहा है आपको कि बहुत सारी रुकावटें हैं, बाधाएं हैं, तो आज ये परमेश्वर का वचन आपको छुड़ाएगा yeshumasih के सामर्थ्य नाम में। क्योंकि लिखा है, परमेश्वर साफ कह रहे हैं कि मैं तेरे आगे आगे चलूँगा। इसका मतलब है कि परमेश्वर आपके आगे आगे चलेंगे। और परमेश्वर के आगे आगे क्या चलता है? आग चलता है। आपने जब पुराना नियम में पढ़ा होगा, साफ लिखा हुआ है कि परमेश्वर यहोवा के आगे आगे आग चलती हुई भस्म करती है। और वो किसको भस्म करती है? द्रोहियों को, दुष्टों को। तो इसीलिए आपको घबराना नहीं है। आप क्यों घबराते हैं कि आप अकेले हैं? किसी भी बुरी परिस्थिति में जब आप हो, कभी ये ना सोचे कि आप अकेले हैं, क्योंकि ये वचन आपको ध्यान में रखना है कि परमेश्वर आपके साथ है और परमेश्वर यहोवा के आगे आगे आग है जो आपके सारे द्रोहियों को नष्ट कर देगी, मिटा डालेगी yeshumasih के नाम में, आपकी परेशानियों को ख़त्म कर देगी। तो इसीलिए परमेश्वर कह रहे हैं कि मैं तेरे आगे आगे चलूँगा। परमेश्वर आपके आगे आगे चलेंगे, आप अकेले नहीं हैं। उसके बाद लिखा है कि और ऊंची ऊंची भूमि को चौरस करूंगा मैं पीतल के किवाड़ों को तोड़ डालूंगा। आज परमेश्वर आपके जीवन से हर प्रकार के बंधनों को, श्रापों को तोड़ देंगे यीशु मसीह के नाम में। चाहे आपके ऊपर कोई बीमारी का श्राप हो, चा-, चाहे कोई कर्जे का श्राप हो, या फिर पीढ़ी दर पीढ़ी जो जिसे इंग्लिश में एक जनरेशनल कर्स बोलते हैं, अगर वो पीढ़ी दर पीढ़ी श्राप आपके ऊपर है किसी भी प्रकार का, आज वो श्राप और बंधन इस वचन के द्वारा टूट जाएगा यीशु मसीह के सामर्थी नाम में। आमीन। तो आपको विश्वास करना इस वचन पर, क्योंकि आज इस वचन के ही द्वारा मैं एक गीत गाने के लिए जा रही हूँ। मेरी आवाज़ उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैं इस गीत को इसलिए गाना चाह रही हूँ ताकि इसके द्वारा सुनते ही आपका छुटकारा हो, परमेश्वर आपको शांति दे, आपसे बात करे और आपके संग संग रहे। आमीन। तो इसीलिए लिखा हुआ है कि लोहे के बेड़ों को टुकड़े टुकड़े कर देगा। जो आप लोहे के बेड़ों से बंधे हुए हैं, तो आज चाहे आप पाप से बंधे हुए हो, बीमारी से बंधे हुए हो, शैतान ने आपको बांध करके रखा है, दबा करके रखा है, लेकिन आज वो सारे बंधन, श्राप, ये सारे बेड़ियाँ तोड़ दिए जाएंगे यीशु मसीह के नाम में और परमेश्वर आपको आज़ाद करेंगे, क्योंकि वो आपके आगे आगे चलेंगे यीशु मसीह के नाम में। आमीन। तो एक और वचन है जो मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, निर्गमन 33 अध्याय उसका 14 आयत। यहोवा ने कहा, मैं आप तेरे साथ चलूँगा और तुझे विश्राम दूंगा। आमीन। यहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि परमेश्वर कह रहे हैं मैं आप तेरे साथ चलूँगा। तो इसीलिए आपको क्यों ऐसा लगता है कि बुरी परिस्थिति में परमेश्वर आपको छोड़ देंगे? ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि चाहे आपकी परिस्थिति बुरी हो, चाहे अच्छी हो, चाहे कितना भी बड़ा आपको लग रहा होगा आपके जीवन में पहाड़ आ गया है, लेकिन उसमें भी परमेश्वर आपके साथ होंगे, बल्कि वो आपके साथ चलेंगे। सिर्फ एक, अ, एक मोमेंट के लिए, एक ही वक्त के लिए वो आपके साथ नहीं रहेंगे बुरे वक्त में, बल्कि वो आपके साथ साथ चलेंगे। और वो क्या करेंगे, आगे लिखा हुआ है, और तुझे विश्राम दूंगा। परमेश्वर आपको विश्राम देंगे, आराम देंगे, क्योंकि हमें विश्राम कहीं और नहीं मिल सकता। जैसे आपको लगेगा कि मैं, आ, आप विश्राम ढूंढने के लिए इधर उधर भटकते हैं, कहाँ मुझे शांति मिलेगी, कहाँ मुझे आराम मिलेगा, क्योंकि आप शरीर में भले ही कितने फिट हैं, हेल्दी हैं, लेकिन शरीर में तंदुरुस्त होने से कोई फ़ायदा नहीं है। आपको आत्मा में शांति चाहिए और वो आपको कहीं से नहीं मिल सकता। इसीलिए जब आप विश्राम पाने के लिए परमेश्वर के पास आते हैं तो परमेश्वर क्या कहते हैं, मुसीबत में उनको पुकारते हैं। जब आप परमेश्वर को और उनमें बने रहते हैं, चाहे कितनी भी रुकावट आए, चाहे कितना भी शैतान आपको भरमाए, कितना भी आपको उस्काए, कितने भी दुश्मन आपको दबाने की कोशिश करे, लेकिन जब आप परमेश्वर में बने रहते हैं तो ये वचन आपके जीवन में पूरा होगा यीशु मसीह के नाम में, कि परमेश्वर आपके साथ साथ चलेंगे, वो आपके आगे आगे चलेंगे और सारे जो रुकावटें हैं, वो सारी बाधाएं हैं, वो सब कुछ ख़त्म होते जाएगी। जैसे इस चीज़ को सोचिए मन में कि जिस तरह से परमेश्वर अभी आप चल रहे हैं, परमेश्वर आपके आगे आगे चल रहे हैं और सारे रास्ता जो कूड़ा कचरा आपके जीवन में वो सब कुछ ख़त्म होते जाएगा और वो सफाया परमेश्वर करेंगे, क्योंकि वो आपके लिए एक सही रास्ता निकालेंगे, एक सीधा मार्ग निकालेंगे यीशु मसीह के नाम में, और वो आपको विश्राम देंगे। आमीन। तो चलिए मुझे विश्वास है कि आपने इस वचन को अच्छे से समझा है। चलिए इस वचन के द्वारा एक गीत गाते हैं। जब भी इस गीत को मैं गाऊंगी, आप लोगों को अपने हाथों को इस तरह से उठाना है और विश्वास के साथ और आनंदित होकर के ध्यान से सुनना है, मन लगा करके, क्योंकि अगर आप बिज़ी हैं, अगर आप इस वक्त कुछ काम कर रहे हैं, आपका मन सही से नहीं लग रहा है, तो आप मत सुनिए, बाद में सुन सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को डाउनलोड या सेव करके रखिएगा और इसे अगर आप इस वक्त सुनेंगे तो परमेश्वर का आत्मा आपसे बात करेगा। आमीन। मैं तेरे आगे आप चलूँगा और तुझको विश्राम दूंगा। मैं तेरे आगे आप चलूँगा और तुझको विश्राम दूंगा। चिंता ना करो, भय ना करो, हाथ पकड़ कर तुझे मैं चलाऊंगा। चिंता ना करो, भय ना करो, हाथ पकड़ कर तुझे मैं चलाऊंगा। मैं तेरे आगे आप चलूंगा और तुझको विश्राम दूंगा। मैं तेरे आगे आप चलूंगा और तुझको विश्राम दूंगा, और तुझको विश्राम दूंगा, और तुझको विश्राम दूंगा। आमीन, हालेलुया। तो मेरा विश्वास है कि आपने इस गीत को सुना है। आज परमेश्वर का आत्मा आपसे बात किया है और ये गीत छोटा सा ही है, लेकिन आपको इसे रिपीट करके भी आप सुन सकते हैं। इसलिए मैंने आपको पहले ही बोल दिया था, इस वीडियो को डाउनलोड या सेव करके रखिएगा, ताकि आप हर दिन जब आप इसे सुनेंगे, अपने दिन की शुरुआत करने से पहले या दिन का अंत जब होगा, जैसे रात के समय, भोर के समय, तो ज़रूर परमेश्वर आपके जीवन में कार्य करेंगे, आपको विश्राम देंगे और आपके आगे आगे चलेंगे और आपके जीवन से सारी रुकावटों को दूर करेंगे यीशु मसीह के नाम में। आमीन। अब मुझे आप कमेंट करके बताइए कि क्या परमेश्वर के आत्मा ने आपसे बात किया इस वचन के द्वारा, इस गीत के द्वारा। मुझे कमेंट कर सकते हैं। आपको जैसा महसूस होता है वैसा ही बताइएगा, आप झूठ मत बोलिएगा। अगर आपको आ, ऐसा लगता है कि मुझे कुछ नहीं लगा तो आप वो भी कमेंट कर सकते हैं, लेकिन सच्चे से, सच्चे मन से आप कमेंट करिए, ठीक है। और दूसरों को भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरों के जीवन में भी परमेश्वर कार्य करे, तो परमेश्वर का वचन पूरी दुनिया में फैल सके। GOD BLESS YOU ALL. परमेश्वर आप सभी को आशीष दे।